प्रधान मंत्री पद के लिए कौन उमीदवार है इंडिया का ये इस समय माइने नहीं रखता है बिल्कुल भी इस समय माइने ये रखा जाए कि एक आवाज में विपक्ष कैसे बीजेपी को टक्कर देगा लेकिन वो भी प्लान अभी बहुत जाता कॉंक्रीट नजर नहीं आ आज भी लोग बात कर रहे हैं कि हां इंडिया बन तो गया है इंडिया की गूंद सुनाई पड़ रहे हैं लेकिन इंडिया सफल कितना होगा ये अभी लोगों के घर मन में ये घर नहीं कर पाई जीज़ है बहुत चोड़ी टिपड़ी कर दो निरु जिस तरह की समाज का चुनाव हो गया है और नागिक समाज बहुत मोर्चों पर इक्रिक्टा हो रहा है जो दिख नहीं रहा है केवल उसको लीट करना या उसको चैनलाइज करने का काम इंडिया गड़ बंदन करने जा रहा है इसलिए इस चुनाव को पॉलिकल पार्टी से जादा जंता लड़ना चाहती है यह जटागे बहुत हिस्से मजब़ूर किसान लामबंत कना चाहते है और दूसी बात जो आपने पहले कही थी रगुए लेखिये रगुशं के प्रतिने लिए है और यह कॉंगेर तैप करेगी कि की कॉंगेर्स की अगर चुना पड़ेगा तो कॉंगेर रिप्रेजेंट करते हैं उनकी पार्टी की मुद्दे उठाती है जहां तक मुझे लगता है कि देखें पेंशन का सवाल महगाई जिसके तीन गटा के सिलेंडल पेट्रोल और बिजली पब्लिक सेक्टर की बहाली क्रशी स्वास्त और शिक्षा आरक्षन खास तोर पे निजी के तहट सिविल सोसाइटी लगातार इस पे काम कर रही है और ये मुद्दे बनने जा रहे हैं अलग-अलग छेत्रों में अलग-अलग तरीके से अगर वो ठीक से बिस्थापित हो पाए तो वो चुनाओं में इन पार्टियां जो इंडिया कटवंदन हैं इनके साथ लाममन पार्टियों को पत्रकारों को किसानों को मजबूरों को भी बचाना है इसलिए जब तक ये गटवंदन मजबूत नहीं होगा तब तक चुनाओं में जैसी तस्वीर हम लोग चाहते हैं वो नहीं बनेगी प्रधार्मंद्थी कौन होगा यह तो बहुत बात की बात है कि अ